बिग बॉस के घर को मिला नया कप्तान मनु पंजाबी बने घर के अगले कैप्टन टास्क के साथ साथ मास्टर प्लान भी आ गया काम टीवी रियालिटी शो बिग बॉस के घर में अपकमिंग एपिसोड में आपको घर के भीतर कैप्टन सी टास्क देखने को मिलेगा एपिसोड के प्रोमो में दिखाया गया है कि सबसे पहले ये मेडल घर में राहूल महाजन को पहनाया जाता है जिसके बाद उन्हें कन्विंस करके घर के अगले सदस्यों को ये मेडल हसिल करना होता है कैप्टेंसी टास्की रेस में शामिल सदस्यों के पास बारी-बारी से ये लॉकेट जाने वाला है और आखरी यानि छटे राउंड में ये मेडल जिसके पास जाएगा वो घर का नया कप्तान बन जाएगा बात अगर टास्की करें तो पहले राउंड में ये लॉकेट राहूल एजास को सौप देते हैं दूसरे राउंड में एजास ये लॉकेट मनू को सौपते हैं तीसरे राउंड में मनू ये लॉकेट अर्शी को सौपते हैं चौथे राउंड में अर्शी ये लॉकेट वापस एजाज को दे देती हैं। पांचवे राउंड में एजाज ये लॉकेट अर्शी को देते हैं। छटे और आखरी राउंड में अर्शी ये लॉकेट मनु को देती है। इस हिसाब से मनु घर के नए कैप्टेन बनते हैं आपको बताते कि बिग बॉस के घर से जारी हुए एक अंसीन वीडियो में एजाज, अर्शी, कश्मीरा और मनु पंजाबी ये मास्टर प्लान बनाते दिखाई दिये थे जहां मनु ने ये कहा था कि मैं घर का अगला कैप्टेन बनना चाहता हूँ जिस पर कश्मीरा, एजाज और अर्शी तीनों ने उनका समर्थन भी किया था ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अपकमिंग एपिसोड में मनु पंजाबी के रूप में आप घर में नए कप्तान को देखेंगे बिग बॉस से जुड़ी इसी तरह की खबरे लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के जरीए हम तक जरूर पहुँचाएं